आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
इस क्वेश्चन में हमें दिया है कि हमारे पास Permanganate ion है, basic सॉल्यूशन में आई माइनस को ऑक्सीडाइज कर देता है, ठीक है, और आई टू प्रोड्यूस होता है और M N O two produce होता है। हमें बैलेंस्ड आयनिक इक्वेशन लिखनी है to represent this redox reaction. तो यहाँ पे सबसे पहले जब भी हमें redox reaction को बैलेंस करना होता है, हमारा फर्स्ट स्टेप होता है कि हमें जो मेन स्केलेटल इक्वेशन है उसे हम लिखें। तो स्केलेटल इक्वेशन अपनी क्या है कि यहाँ पे M N O four minus plus I minus react हो रहा है और प्रोड्यूस हो रहा है M N O two plus I two, ठीक है। अब यहाँ पे सेकंड स्टेप होता है टू आइडेंटिफाई रिडक्शन हाफ और ऑक्सीडेशन हाफ। तो हमें क्या करना पड़ेगा, हमें सबसे पहले ऑक्सीडेशन नंबर कैलकुलेट करना पड़ेगा। तो यही फर्स्ट स्टेप में कैलकुलेट कर लेते हैं। manganese का ऑक्सीडेशन नंबर क्या हो जाएगा, x plus four into minus two is equal to minus one, ठीक है, कितना आ जाएगा प्लस सेवन। और एम एन ओ टू में कितना हो जाएगा, x plus two into minus two is equal to zero, जो कि कितना आ जाएगा प्लस फोर। आई टू में ऑक्सीडेशन नंबर है ज़ीरो और यहाँ पे है माइनस वन। तो अब हम लोग सबसे पहले अगर रिडक्शन हाफ लिखें तो रिडक्शन हाफ क्या हो जाएगा, प्लस सेवन से प्लस फोर में कन्वर्जन हो रहा है, तो ये हो जाएगा M N O four minus से कन्वर्ट हो रहा है एम एन ओ टू में, ठीक है, प्लस सेवन से प्लस फोर। और अगर ऑक्सीडेशन हाफ लिखें तो ऑक्सीडेशन हाफ क्या हो जाएगा, आई माइनस वन से किस में जा रहा है, आई टू ज़ीरो में, ठीक है। तो ये हमारा सेकेंड स्टेप है। अब हमारा थर्ड स्टेप क्या है देखते हैं। थर्ड स्टेप में हमें क्या करना है, इनके चार्जेस को बैलेंस करना है। तो यहाँ पे क्या है, M N O four minus से क्या फॉर्म हो रहा था, एम एन ओ टू, और आई माइनस वन से क्या जा रहा था, आई टू, ठीक है। अब अगर यहाँ देखें तो यहाँ पे एक manganese है, यहाँ भी एक manganese है, लेकिन यहाँ पे दो आयोडीन है, तो यहाँ पे हम सबसे पहले तो टू लगा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे फोर से सेवन से फोर में जा रहा है, मतलब कितना चार्ज का चेंज है, तीन चार्ज का चेंज है, ठीक है। और यहाँ पे माइनस वन से ज़ीरो जा रहा था, लेकिन तब वो एक आयोडीन था, अगर दो आयोडीन है तो यहाँ पे कितने का चेंज है, दो का चेंज। अब इन दोनों को अगर मुझे बैलेंस करना है तो मुझे इस थ्री को टू से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा और इस, इस टू को थ्री से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, तभी ओवरऑल मेरे पास सिक्स इलेक्ट्रॉन का चेंज आएगा, ठीक है। अब हम क्या कर रहे हैं, अब हम इन दोनों को एक साथ करके लिख रहे हैं। तो एक साथ जब करके लिखेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे two M N O four minus plus यहाँ पे तीन से मल्टीप्लाई किया था और थ्री इंटू टू क्या हो जाएगा सिक्स, तो ये हो जाएगा six I minus, it will give two M N O two plus three I two, ठीक है। ये हमारा इसका नेक्स्ट स्टेप हो गया, दैट इज स्टेप फोर।
अब हम क्या करेंगे, अब सबसे पहले हम लोग ऑक्सीजन को बैलेंस करेंगे। तो यहाँ पे अगर हम देखें, यहाँ पे फोर इंटू टू एट ऑक्सीजन और यहाँ पे two into two four oxygen. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम लोग सेफ साइड सबसे पहले चार ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस कराते हैं और चार ऑक्सीजन इंट्रोड्यूस कराएंगे in the form of water. तो यहाँ पे अब हाइड्रोजन अनबैलेंस्ड हो गए, तो हाइड्रोजन अनबैलेंस्ड कैसे हो गए, four into two eight hydrogen, मतलब यहाँ पे आ जाएगा एट एच प्लस। लेकिन अगर हम इस रिएक्शन को देखें, ये तो एसिडिक मीडियम की रिएक्शन है, हमें basic मीडियम में इसे कन्वर्ट करना है, तो हम क्या कर रहे हैं, हम दोनों तरफ, दोनों तरफ क्या कर रहे हैं, एट ओ एच माइनस को इंट्रोड्यूस करा रहे हैं, ठीक है, plus eight O H minus plus eight O H minus. तो अगर मैं ये करूँगी तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। इससे क्या होगा, ये जो फैक्टर है ये क्या बन गया, एट एच टू ओ, यहाँ पे है फोर एच टू ओ, ये फोर एच टू ओ और ये एट एच टू ओ कैंसिल हो जाएंगे, बचेगा क्या, फोर एच टू ओ, और यहाँ पे एट ओ एच माइनस रह जाएगा। इससे हम क्या शो कर सकते हैं कि ये हमारी basic मीडियम की रिएक्शन है, ठीक है। तो हमारा ये हो गया और हमारी फाइनल इक्वेशन जो आएगी वो क्या आएगी, two M N O four minus plus six I minus plus four H two O gives two M N O two plus three I two plus eight O H minus, और ये हमारी बैलेंस्ड redox reaction है, ठीक है। Thank you.
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400 400 400 पर।